कब तक भिंडी को साधारण तरीके से बनाते रहोगे? आज वाला तरीका एक बार जान लोगे तो आपको पता चलेगा कि भिंडी को भी कितने अच्छे और यूनिक तरीके से बनाया जा सकता है। सोच रहा था आप सभी को बता दूं, शायद ना पता हो भिंडी को बनाने का ये अनोखा सा स्टाइल। इसमें हमें लगभग 250 ग्राम के आसपास भिंडी को पानी में उबाल लेना है। अब शायद आप लोगों ने कभी भी भिंडी को उबाला ना हो, सिर्फ धो के इसको छोटे छोटे पीसेस करके इसकी सब्जी बना दी हो। लेकिन आज वाली जो रेसिपी है वो बहुत खास है। ये रेसिपी शायद 99% लोग जानते ही नहीं होंगे। आज जब इस रेसिपी को देखा तो मन में आया कि आप सभी लोगों को बताना बेहद ज़रूरी है ये, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरे व्यूअर्स एकदम रिफ्रेशिंग और नई रेसिपीज़ को देखते रहें। इसे नमक के पानी में आपको कुछ देर के लिए उबालना होगा। भला नमक के पानी में भिंडी कौन उबालता है, आपने ये सोचा होगा, लेकिन आज जब आप इस पूरी प्रक्रिया को देखेंगे तो आप भी अभी झटपट इस भिंडी को नमक के पानी में उबालना शुरू कर देंगे। अभी आपको इसको एक अच्छा सा बॉयल दिला लेना होगा। तो आपके सामने पानी का एक नमकीन पानी का मैं कहूँगा अच्छा सा बॉयल आ रहा है। तो ये चीज़ अब आपको बतानी ज़रूरी होगी कि नमक के पानी में धोने से भिंडी साफ़ तो होती ही है, पकती भी बहुत अच्छी है और करारी भी बहुत अच्छी होती है। आप जब भी इसे बनाएंगे तो बेहद ही अच्छा करारापन इसका आता है। अब दोस्तों हमें इसको लंबा लंबा ही रखना होगा, तो हमें बराबर नाप की भिंडियाँ उठाते चले जाना है और इसको लंबा लंबा रखने के लिए इसके एंड के दोनों जो पीसेस होते हैं उनको अलग करने के बाद हमें सारी की सारी लंबी भिंडी ऐसे रख लेनी है। आप देख सकते हैं कितनी सारी भिंडी हमने अब इकट्ठी कर ली है। तो ये 250 ग्राम भिंडी हमने सारी की सारी इकट्ठी करने के बाद इसको एक प्लेट में डाल लेना है और उसके बाद इस पूरे को एक बर्तन में डाल लेना है। उस बर्तन में डालने के बाद हमें इसके अंदर कुछ चीज़ें डालनी होंगी जो इसको और भी क्रिस्पी, करारा और यूनिक बनाएंगी। उसके लिए हमें लगभग आधी कटोरी के आसपास बेसन लेना होगा और इसके ऊपर स्प्रिंकल कर लेना होगा। बेसन के साथ साथ हमें सारी चीज़ें सूखी रखनी है और मसाले ऐड करते चले जाना है। लाल मिर्ची, नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला और हल्दी, जो भी आप डालना चाहते हैं, किचन किंग मसाला, वो इस पर डाल के इस पर हल्का सा कोट कर लीजिए। कोट करने के बाद इसे एक दो मिनट के लिए रेस्ट करवाइए और उसके बाद इसके ऊपर हम डालेंगे आधा कटा हुआ नींबू का रस। नींबू के रस से जो सारा मसाला है अंदर तक रम जाता है और इसमें खट्टा मीठा फ्लेवर आता है जो इसको और भी अच्छा और यूनिक बनाता है। अब दोस्तों आगे की प्रक्रिया करने के लिए हमें क्या करना है मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको मिक्सी के जार में हरी मिर्ची, साथ ही में लहसुन और इसके साथ कुछ मसाले या फिर बेसिक सी चीज़ें मैं कहूँ जैसे कि लौंग, इलायची और थोड़ी सी काली मिर्च चाहते हो तो काली मिर्ची, आप थोड़ा धनिया डाल सकते हैं इसके अंदर। और ये सारी चीज़ें डाल के और थोड़ा जीरा डाल के इसका एक पानी डाल के पेस्ट तैयार कीजिए। जैसे ही पेस्ट तैयार हो जाए इसमें ऐड कर लीजिए दोस्तों थोड़ा सा साबुत, अगर आपके पास धनिया हो, और अगर ना हो तो धनिया पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। इसका पेस्ट तैयार करने के बाद गैस पे आपको कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालने के बाद आप देखेंगे जो हमारी भिंडी रखी थी रेस्ट करके ये अब तैयार हो गई है। तो इस ऑयल के ऊपर इस भिंडी को हम डालेंगे और करारा करेंगे। नींबू के पानी में पहले इसलिए उबाला जाता है तो इसको अच्छे से साफ़ करने के साथ साथ इसे अच्छा करारा करती है।
तो हमें इसको हल्के से ऑयल में भून लेना है। साथ ही में हमने आपके सामने एक पेस्ट तैयार करा है जिसमें धनिया और आपके लहसुन और अन्य चीज़ें थी, जैसे कि साबुत धनिया, जीरा, लौंग, काली मिर्च और इलायची, ये सब मिश्रण के साथ अब हम इसको पकाएंगे। वो मिश्रण कब इस्तेमाल में लेंगे बताता हूँ। पहले आपकी भिंडी अच्छी करारी हो जाए। ये भिंडी को बेसन का कोट हुआ हुआ और करारी हुई आपका एक बार स्वाद ले लेंगे इसका तो दिल जीत लेगी। आप कहेंगे भला हमने भिंडी इस तरीके से कभी क्यों नहीं बनाई। गैस को बंद करने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और वापस हमें इसी कढ़ाई का इस्तेमाल करना है। इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है। ऑयल के साथ साथ उसमें डालेंगे हल्का सा जीरा और उसके बाद हमने एक प्याज काट के रखा है। थोड़ा सी हींग डालने के बाद एक कटा हुआ प्याज भी ऐड करेंगे। और इतनी चीज़ें डलने के बाद आप खुद समझदार हैं कितनी टेस्टी बनेगी ये भिंडी, आप समझ रहे होंगे। इसको अच्छे से बनाइए, अच्छे से घुमाइए और इसमें डालेंगे अब हम एक कटा हुआ टमाटर और इसको खट्टा मीठा स्वाद देने के लिए हमने नींबू का भी इस्तेमाल किया था। तो ये बड़ी ही टैंगी ट्विस्टी सी आपकी बढ़िया भिंडी बनने वाली है। एक बार ट्राई करिएगा, मेरा कहना मान के आपको अच्छा लगेगा। और एक हमने जो भी पेस्ट बना के रखा था मिक्सी के जार में, वो सारा पेस्ट भी इसमें डाल के इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाएगी उस पेस्ट की, क्योंकि इसमें धनिया था और धनिया साबुत भी था। तो अपने आप में इसमें हल्का सा मसाला डालने के बाद, वो पेस्ट डालने के बाद आप देखेंगे कितना बढ़िया फ्लेवर आया। हल्की मसाला डालेंगे क्योंकि हमने आपके सामने भिंडी में भी मसाले थोड़े लगाए थे। तो ये प्याज टमाटर को भुनने के लिए हल्के मसाले और ये पेस्ट डालने के बाद इसको अच्छे से चला लीजिए और इसको इसके अंदर भिंडी डाल के हल्की सी भिंडी और करारी करेंगे। बस आपकी भिंडी मसाला की रेसिपी बन के तैयार होने वाली है। बस थोड़ी सी भिंडी इसमें ऐड कर लूँ और उसके बाद इसको दो मिनट के लिए पकाऊंगा। भिंडी मसाला इतनी अच्छी बढ़िया तरोताज़ा स्वाद आपको दे देगी। आप याद रखेंगे इस रेसिपी को जब भी घर में कोई मेहमान आए या फिर घर में अपने लिए बनानी हो, एक बार ट्राई कर लीजिएगा। अच्छी ना लगे तो बताइएगा दोस्तों, दुनिया के कौन से कोने से वीडियो देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा ताकि हम आपको thanks कर सकें। और यह अब आपके सामने एकदम लजीज भिंडी तैयार है। इसको गार्निश करेंगे धनिया के साथ और मैं चलता हूँ, इंतज़ार करूँगा आपकी बातों का। Thank you, bye bye.